जैसा कि मैंने बताया कि हम एक मर्तबा फिर गन्य का रस लेने के लिए आये हैं इसी गाउं के पास एक बहुत बलंद पहाड़ नुमा एक जगा है यह नाजरीन यहां पे गुड़ तयार हो रहा है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है झाल झाल जानी तो नहीं लाग जानी तो नहीं हो नहीं असलाम अलेके जास वीड हम आया है एक फर जवाब फिर गन्ने की अराज की तराज में जासा कि मैंने बताया कि हम एक मरतबा फिर गन्ने का रस लेने के लिए आये हैं क्योंकि उस विलाग में आपने दिखा होगा कि लाइट चली गई थी और हम जो है वो नाउमीद होकर वापिस लोड़ गये थे लेकिन हम जब दुबारा है तो इसी गाओं के पास एक बहुत बलंद पहाड अनुमा एक जगा है जहां से आप अगर खड़े हो जाएं तो इर्द गिर के जितने भी गाओं है इसली आप उन पर फोकस कर सकते हैं और यहां से अगर आप देखेंगे तो वही मारी वाला नजारा है बिल्कुल धूंद है आपको दूर दूर तक नजल नहीं आता और आपका जो फोकल आपकी लेंट आँखों की वो कम हो जाती है नाजरीन हाजरे किसमत नहीं है वो काम जिसके लिए हम यहां दूसरी बेना जा रहा तो वह भी लिखते हैं कि यह नाजरीन यहां पे गुड तयार हो गारा जाए कि कि अधी स्टार्टिंग स्टेज सेज और और आइस्ता आइस्ता जो है यह गन्यक अरस ठाजाए और इसससे ज़र बोड़ तयारे जाए में जलने के बाद इसमें कुछ अदिश कि जाएगी कुछ चीजों के लाद जो है वो गुड़ तैयार जाएगा कि वो भूपा पूप टी ही लाएगा। कि जाएगी कि लाएगा लैके का लीरike कि л गुक जाएगा तैयार जाएगा है जाएगा मुकमल हमें मिल गया है गन्ने का रस अभ हम जाने है वापिस और इसी के साथ हमारे विलोग का इक्षाम होता है इसी उमीद जाद के अल्ला आपको खुश और अबाद रखेगा